Delhi भाजपा ने Delhi Jal Board में घोटाले का आरोप लगाते हुए CBI जाँच की मांग की है। दरअसल सोमवार को Delhi भाजपा प्रदेश कार्यालय पर पार्टी के विधायकों और प्रदेश अध्यक्ष ने संयुक्त प्रेस वार्ता आयोजित की, जिसमें प्रदेश अध्यक्ष virendra sachdeva ने आरोप लगाया है कि Jal Board में शराब घोटाले से भी बड़ा घोटाला हुआ है। Delhi सरकार के वित्त विभाग ने सर्वोच्च न्यायालय को बताया है कि बीते नौ सालों में 28,400 करोड़ रुपए बेहिसाब है, जिनका कोई हिसाब नहीं, इसलिए Jal Board के मामले में CBI जाँच होनी चाहिए। सचदेवा ने आरोप लगाया कि Jal Board तिहत्तर हजार करोड़ रुपए के कर्जे में डूबा है, उसकी पूर्ति के लिए Delhi की जनता पर भार बढ़ाने का प्लान तैयार किया गया है। Delhi सरकार की मंत्री Atishi कहती हैं कि उन्हें पैसा नहीं दिया जा रहा, जबकि दूसरी तरफ साल 2016 और 17 से अभी तक Jal Board के खाते का ऑडिट ही नहीं किया गया है। उन्हें इतना समझना चाहिए कि ऑडिट बिना असीमित समय तक किसी भी सरकारी विभाग को पैसा देना गैरकानूनी है। 9 मार्च को मंत्री की ओर से लिखे गए पत्र में कई बातों का खुलासा हुआ है। पत्र से जानकारी मिली है कि उनसठ फीसदी पानी से कोई रेवेन्यू नहीं आता। इसके अतिरिक्त पंद्रह फीसदी पानी के उपयोग पर कोई पारदर्शिता नहीं है। आज Delhi Jal Board में चौहत्तर फीसदी पानी का कोई हिसाब नहीं हो रहा। Delhi विधानसभा में सोमवार को सत्र के शुरू होते ही हंगामा होने लगा। भाजपा विधायकों की ओर से Jal Board में घोटाले का आरोप लगाते हुए इस पर चर्चा कराए जाने की मांग की जाने लगी। इस बीच नारेबाजी और हंगामा बढ़ता देख विधानसभा अध्यक्ष ने सभी भाजपा विधायकों को सदन से बाहर कर दिया। सत्र के शुरू होते ही भाजपा विधायक मोहन सिंह बिष्ट ने अपने क्षेत्र करावल नगर की समस्याएँ रखी। इसके तुरंत बाद भाजपा विधायकों की ओर से Jal Board मामले पर चर्चा कराने की मांग की गई। आम आदमी पार्टी ने Jal Board में घोटाले के आरोपों को लेकर भाजपा पर निशाना साधा। आपने कहा कि भाजपा वाले समझ गए हैं कि Delhi की जनता ये जान गई है कि Arvind Kejriwal को राजनीतिक कारणों की वजह से फंसाया गया है। Delhi में कोई शराब घोटाला हुआ ही नहीं, इसलिए दो साल की लंबी जांच और 500 रेड के बाद भी कुछ नहीं मिला। अब भाजपा ने Delhi Jal Board घोटाले का एक नया शिगुफा छोड़ा है।